हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर हूँ आपके सामने एक नई अपडेट लेकर। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UP DElEd BTC admission 2023 के विषय में। जो भी साथी ऐसे हैं जो 2023 में डीएलएड करके भविष्य में प्राइमरी में शिक्षक बनना चाहते हैं तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकती है। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कब से आपके फॉर्म भरे जाएंगे, कितने ऐसे विद्यार्थी हैं, कितनी मेरिट पर आपको डाइट मिल सकता है, या जो विद्यार्थी डाइट से नहीं करना चाहते हैं प्राइवेट कॉलेज से करना चाहते हैं तो प्राइवेट और डाइट में क्या अंतर है, क्या डाइट में आपको रेगुलर जाना पड़ता है, प्राइवेट कॉलेज में आपको रेगुलर जाना पड़ता है। तो इन सभी मुद्दों पर आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। देखिए, ये आपका पहला ऐसा वीडियो है जहां से आपके डीएलएड की शुरुआत मान सकते हैं आप। यदि आप डीएलएड करना चाहते हैं, आपको बहुत डीमोटिवेट करने वाले भी मिल जाएंगे, है ना। लेकिन यदि आपने सजो कर रखा रखना रखा है कि प्राइमरी में आपको शिक्षक बनना है, तो आपके मन मस्तिष्क में ये बिल्कुल सटीक स्पष्ट जवाब होना चाहिए कि हाँ, हमें डीएलएड करना है और कैसे करना है, उसकी विस्तृत जानकारी आपको पहले से होनी चाहिए। आप शिक्षक बन सकते हैं, बीएड भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको डीएलएड करना है तो स्पेशली डीएलएड की जानकारी के लिए आपका वीडियो बनाया गया है। और जो विद्यार्थी ऐसे हैं अभी फाइनल ईयर में हैं तो क्या वो आवेदन कर सकते हैं, और जो विद्यार्थी ऐसे हैं कहीं गृहस्थ जीवन में हैं, कहीं जॉब कर रहे हैं, तो वो अपना अगर प्रवेश लेने के बाद अपनी पढ़ाई करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। देखिए, आप लोगों ने अखबार के माध्यम से एक देखा होगा कि प्रवेश के लिए आपकी जो प्रक्रिया है वो 2 जून से प्रारंभ कर दी गई है। तो यहाँ ये कुछ एक अखबार का आर्टिकल है जिसके माध्यम से आपने देखा होगा। पूरी जानकारी के लिए अगर हम लोग देखें तो ऑनलाइन पंजीकरण आवेदन प्रारंभ होने की जो तिथि है वो 2/6/2023 से आपके आवेदन प्रारंभ हो जाएंगे। इसकी अगर अंतिम तिथि की बात करें तो 27/6/2023 तक इसके आवेदन होंगे। अब ये तिथि बढ़ती है या नहीं बढ़ती ये आगे के समय पर निर्धारित होगा। बहरहाल ये आपकी जो तारीख है, ये जो पंजीकरण की है, इसको एक बार दो बार बढ़ाया जाता है क्योंकि फाइनल ईयर के बहुत जगह रिजल्ट्स नहीं आ पाते हैं तो प्रवेश कम होते हैं, आवेदनों की संख्या कम होती है तो इसको एक बार दो बार बढ़ाया जाता है। लेकिन अगर आपका पहले से रिजल्ट आ चुका है तो आप इसका इंतज़ार न करें, आप पहले से फॉर्म भर दें। अंतिम जो शुल्क जमा करने की जो तिथि है वो 28/6/2023 है और आवेदन के प्रिंट आउट लेने की जो अंतिम तिथि है वो 30/6/2023, यानी कि जो भी आवेदन करें तो उसका प्रिंट अपने पास ज़रूर रखें। इसके अलावा ऑनलाइन के अलावा किसी अन्य माध्यम से आपका आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। ये भी यहाँ भी वही तिथियाँ लिखी हैं जो मैंने अभी आपको बताई हैं, है ना। अब बहुत सारे भाई बहन ऐसा पूछते हैं कि सर इसके लिए आयु कितनी है, तो देखो 18 वर्ष आपकी आयु होनी चाहिए और अधिकतम 35 वर्ष, है ना। और जो ऐसे कास्ट हैं जहाँ पर यूपी सरकार के नियमों में छूट मिलती है तो उसके अतिरिक्त इसमें कोई छूट मिल सकती है। कई विद्यार्थी ऐसे पूछते हैं कि सर मेरा स्नातक में इतना प्रतिशत है, हम इतने प्रतिशत हैं, क्या हम डीएलएड कर सकते हैं? देखो, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको 50 प्रतिशत अंक आपके पास होने चाहिए, चाहे आप विज्ञान वर्ग से हों, चाहे आप कला वर्ग से हों या फिर आप वाणिज्य वर्ग से हों, है ना। अगर आप किसी अन्य जाति से हैं, जैसे अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति हैं, पिछड़ा वर्ग से हैं या पीएच कैंडिडेट हैं, तो आपके लिए 45 प्रतिशत अंक अनिवार्य हैं स्नातक में। इसके बाद अगर हम लोग बात करें कि आपके लिए ऑनलाइन आवेदन के लिए आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, तो आपके पास टेंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ट्वेल्थ का होना चाहिए, स्नातक सर्टिफिकेट होना यानी कि आपका ग्रेजुएशन का होना चाहिए, आधार कार्ड, वोटर कार्ड इत्यादि जितने भी आप यहाँ देख पा रहे हैं ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके होने चाहिए। बाद में भी और सारे डॉक्यूमेंट्स बनते हैं तो धीरे-धीरे आपको जानकारी मिलती जाएगी, जैसे आप आवेदन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। फ़ोटो आपकी लेटेस्ट होनी चाहिए। इसके बाद अगर हम लोग बात करें डाइट कॉलेज की फ़ीस, तो डाइट में आपकी फ़ीस लगती है दस हज़ार छः सौ रुपये। जो आपके निजी कॉलेज होते हैं, जो आपके प्राइवेट कॉलेज होते हैं, वहाँ आपकी लगती है इकतालीस हज़ार। अब, अब तो बहुत जगह ऐसा भी हो गया है, कहीं पैंतीस हज़ार भी लगता है, कहीं तीस हज़ार भी लगता है, तो अपने सुविधा अनुसार आप जहाँ प्रवेश लेने वाले हों तो आप वहाँ पहले से संपर्क कर सकते हैं। इसके बाद आपका ये दो साल का कोर्स है और इसमें जो चयन होता है वो कैसे होता है, वो आपका मेरिट के आधार पे होता है। मेरिट के आधार पे कैसे होता है, जैसे मान लीजिए आपका टेंथ में परसेंटेज है अस्सी, फिर आपका ट्वेल्थ में भी कितना है अस्सी, आपका जो ग्रेजुएशन है उसमें मान लीजिए आपका साठ आ गया। अब आपकी परसेंटेज कितनी बन गई, दो सौ बीस बन गई, ये मेरिट। अब जो डाइट होती हैं वहाँ लगभग 230 प्लस मेरिट जाती है जो लोग डाइट वाले हैं, यानी कि जो लोग डाइट में प्रवेश लेना चाहते हैं तो 230। अब ये अलग-अलग डाइट की अलग-अलग जाती है, ऐसा नहीं है कि भाई औरैया में 230 गई तो मैनपुरी में 225 चली गई, तो ये अलग-अलग डाइट का होता है कि आप जहाँ के लिए आवेदन कर रहे हैं वहाँ कितनी मेरिट जाती है उस हिसाब का आपका चयन होगा। अगर आप उस मेरिट के अंदर आते हैं तो आपको डाइट मिल जाएगी, अन्यथा की स्थिति में आपको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। अब बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर हम कहीं जॉब कर रहे हैं या कैसे कर सकते हैं। देखो, आप प्राइवेट में प्रवेश ले सकते हैं, इसके बाद वहाँ आपको इतना रेगुलर नहीं जाना पड़ता है। ऐसे कभी आपकी टीचिंग लगेगी तो उसमें जाना पड़ेगा, प्रैक्टिकल होगा उसमें जाना पड़ेगा, एग्ज़ाम्स होंगे तो वो तो आपको जाना ही पड़ेगा। लेकिन अगर आप विधिवत तौर से करना चाहते हैं तो आप रेगुलर जाकर ही करें, ऐसी जगह प्रवेश लें जहां आपको रेगुलर पढ़ाई होती हो, जहां आपको पढ़ाया जाता हो। ऐसे आप बाहर से रहकर कर तो सकते हैं, लेकिन आपको उतना प्रशिक्षण नहीं मिलेगा, क्योंकि ये प्रशिक्षण कोर्स है और इसमें आप जितना संलग्न रहेंगे, जितना इसमें लगे रहेंगे, उतना ही ज़्यादा बेहतर है। और अंत में जो विद्यार्थी प्रवेश लेना चाहते हैं और डीएलएड की संपूर्ण जानकारी चाहते हैं कि आपकी क्लासेस कैसे होती हैं, इसका सिलेबस क्या है, तो इस एप्लीकेशन पर हमने आपको सारा सिलेबस अपलोड कर दिया है। सारी बुक्स हमने अपलोड कर दी हैं फ्री ऑफ कॉस्ट कि जो आपकी किताबों में जो सिलेबस है, किताबें क्या हैं, कौन सी किताबें हैं, तो वो हमने आपकी किताबें यहाँ अपलोड कर दी हैं। तो जो विद्यार्थी ऐसे हैं, देखना चाहते हैं, तो ये वाला एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा गूगल प्ले स्टोर पे, UP DElEd all semester, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी डीएलएड के लिए हम एक व्हाट्सअप ग्रुप भी बनाए हैं, तो जो लोग अगर व्हाट्सअप समूह में शामिल होना चाहते हैं तो वो लोग इस नंबर से शामिल हो सकते हैं, व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं और उसको अपने नाम और आपको क्या लिखना पड़ेगा, अपना नाम लिखना पड़ेगा और यहाँ लिख लिखना पड़ेगा UP DElEd Admission 2023। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपकी कोई और जानकारी है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। Thank you so much.